एक शहर में दो दोस्त रहते थे। एक दिन वो दोनों दोस्त समुद्र के किनारे शंख इकट्ठा करने के लिए गए ताकि वो उसे बेचकर कुछ पैसे जमा कर पाएं। दोनों दोस्त शंख इकट्ठा कर ही रहे थे कि तभी एक दोस्त को एक बड़ा शंख दिख गया। उसने वो बड़ा शंख ले लिया। ये देखकर दूसरे दोस्त ने मन में सोचा कि अरे, इसे तो बड़ा शंख मिल गया है, अब ये इसे बेचकर ज्यादा पैसा कमा लेगा। अब मैं भी इससे बड़ा शंख ढूंढता हूँ ताकि मैं इससे ज्यादा पैसे कमा सकूं। ये सोचकर वो बड़े शंख को ढूंढने में लग गया। उसने बहुत ढूंढा, बहुत मेहनत की, लेकिन फिर भी उसे बड़ा शंख नहीं मिला। बड़े शंख ढूंढने के चक्कर में उसे जो भी छोटा शंख मिलता वो उसे फेंक देता, क्योंकि उसके दिमाग में वो बड़ा शंख ही था कि मुझे किसी भी हाल में वो बड़ा शंख चाहिए ताकि मैं थोड़े ज्यादा पैसे कमा पाऊं। उस बड़े शंख के तलाश में सुबह से शाम और शाम से रात हो गई। ना तो उसे बड़ा शंख मिला, बल्कि जो उसे छोटे-छोटे शंख मिले थे उन शंखों को भी उसने फेंक दिया था। उसके हाथ आखिर में कुछ नहीं आया और जो पहला दोस्त था उसके पास एक बड़ा शंख और कुछ छोटे शंख थे। घर लौटते वक्त पहले दोस्त ने शंख बेचा तो बड़े शंख के उसको एक हजार रुपए मिले और छोटे-छोटे शंखों के तीन हजार रुपए। जब ये बात दूसरे दोस्त को पता चली तो उससे बहुत दुख हुआ। वो सोचने लगा कि काश वो छोटे-छोटे शंखों को फेंकता नहीं तो उसके पास दूसरे दोस्त से ज्यादा पैसे होते। उसके दोस्त ने उसे बताया कि जो छोटे-छोटे शंख उसने फेंक दिए थे उसे ही उसने इकट्ठा किया और उन्हीं छोटे शंखों की वजह से उसे ज्यादा पैसे मिले। अब ये बात जानकर वो दोस्त और भी उदास हो गया। इस कहानी से हम ये सीखते हैं कि कई बार कुछ बड़ा करने के चक्कर में छोटे-छोटे मौके हम गंवा देते हैं। हमें हर छोटी चीज को अहमियत देनी चाहिए। कई बार छोटे-छोटे मौके किसी बड़े अवसर की तरफ ले जाते हैं। काम कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता, आप शुरू तो करो, अवसर खुद आएंगे। मैं ये नहीं कह रही कि आप छोटा ही सोचो और छोटा ही करो। मेरे कहने का ये मतलब है कि आप सोचो बड़ा, लेकिन उसके लिए आप हर वो छोटा काम करो जिससे कि आपका लक्ष्य आपको हासिल हो।
दोनों दोस्तों का लक्ष्य एक ही था, पैसा कमाना। पहले दोस्त ने छोटे बड़े दोनों पर ध्यान लगाया और दूसरे दोस्त ने सिर्फ बड़े पर। अंत में यही कहना चाहूंगी कि छोटे छोटे बदलाव ही बड़ी कामयाबी का हिस्सा होते हैं। धन्यवाद। इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का।